हाय दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Arif digital blog पे। दोस्तों, आज मैं facebook से रिलेटेड टॉपिक लेकर के आया हूं आप सबको, आप सभी के सामने। दोस्तों, अभी एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है कि facebook में हम लोग किस तरह से अपना प्रोफाइल को लॉक करें। तो दोस्तों, लॉक करने का ये फ़ायदा है कि आपके facebook में दोस्तों को छोड़ करके बाकी और कोई भी अगर आपका facebook पे पेज, आपके facebook के प्रोफाइल पे अगर घुसना चाहेगा, वो देखना चाहेगा कुछ भी इन्फॉर्मेशन, तो दोस्तों वो नहीं देख सकता है। उसके लिए आपको अगला बंदा क्या करेगा कि आपको रिक्वेस्ट भेजेगा, फ्रेंड रिक्वेस्ट, और जब आप उसका फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करिएगा तभी जाकर के वो आपका प्रोफाइल में जाकर के कुछ भी देख सकता है या फिर शेयर कर सकता है। अदरवाइज़ दोस्तों, जब तक का आप उसका फ्रेंड रिक्वेस्ट नहीं एक्सेप्ट करते हैं तब तक का वो कुछ नहीं कर सकता। तो ये एक फ़ायदा है प्रोफाइल लॉक का कि आपको आपका प्रोफाइल में कोई भी जा कर के ऐसा कुछ भी पोस्ट नहीं देख सकता है या फिर ना ही शेयर कर सकता है। तो दोस्तों, आज हम लोग जानेंगे facebook ऐप पर किस तरह से हम लोग अपना प्रोफाइल को लॉक करेंगे और लॉक करने के बाद में फिर किस तरह से अनलॉक करेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। और दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल, मेरे चैनल Arif Digital Blog को लाइक करिए, मेरे वीडियो अगर पसंद आता है तो शेयर करिए, शेयर, शेयर करिए। और किसी भी तरह का अगर आपको डाउट है तो दोस्तों प्लीज़ कमेंट करके मुझसे पूछिए, मैं बेझिझक आपको हर सवाल का जवाब बताऊंगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग अपना facebook ये ऐप खोल लेंगे, ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद में हम लोग इस तरह से लॉगिन करेंगे। लॉगिन करेंगे दोस्तों, अगर आप, आपको लॉगिन करने में इस तरह से अगर आप ऑटोमेटिक नहीं करके रखे हैं तो आप facebook ऐप के ऊपर जाइए, वहाँ पे डायरेक्टली यूज़र नेम पासवर्ड डाल करके आप लॉगिन कर सकते हैं। अभी देखिए दोस्तों, ये मेरा फीड पेज खुल गया है facebook का। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, ये थ्री लाइन है, ये थ्री लाइन पे हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम लोग दोस्तों देखिए ये प्रोफाइल में जाएंगे, सी योर प्रोफाइल ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद क्या करेंगे दोस्तों, देख लीजिए ये मेरा प्रोफाइल खुल गया है इस तरह से। अभी क्या करेंगे दोस्तों, हम लोग को अपना प्रोफाइल लॉक करना है। तो देखिए ये जो प्रोफाइल के नीचे में यहाँ पे थ्री डॉट है दोस्तों, ये थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। अभी देखिए दोस्तों, थ्री डॉट पे हम लोग जैसे क्लिक करते हैं यहाँ पर ढेर सारा ऑप्शन आ जाएगा। यही ऑप्शन में यहाँ पे आप देखेंगे दोस्तों, ये देखिए यहाँ पे दिखा रहा है लॉक प्रोफाइल, इस पे क्लिक करेंगे।
अब दोस्तों देखिए, ये यहाँ पे बोल रहा है lock your profile, make your photos and post are more private in one step. यहाँ पे बोल रहा है कि आपके प्रोफाइल में या फिर आपका फीड में जो भी फ़ोटोज़ होगा या फिर पोस्ट होगा वो आप प्राइवेट कर सकते हैं, उसको सिवाय आपके फ्रेंड लिस्ट में जो भी फ्रेंड है उसे छोड़ करके बाकी और रेस्ट ऑफ द पीपल कोई भी नहीं देख सकता है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे प्रोसेस बता रहा है कि हाउ लॉकिंग वर्क्स, किस तरह से लॉक जो है वर्क करता है। Only friend will see the photos and post on your timeline. आपके टाइमलाइन में जो भी पोस्ट या फिर फोटोज़ रहेगा वो केवल आपका फ्रेंड ही देख सकेंगे। उसके बाद में बोलता है कि दोस्तों only friends will see your full size profile picture and cover photo. और जो मेरा दोस्त लोग ही है वही लोग मेरे प्रोफाइल फ़ोटो को भी पूरा देख सकता है और कवर फ़ोटो को भी देख सकता है। और दोस्तों बोलता है नेक्स्ट में कि people you are not friend with will see a maximum of five profile detail. अभी दोस्तों यहाँ पे बोल रहा है कि अगर आपका जो दोस्त नहीं है और वो अगर आपको आपका प्रोफाइल को देखना चाहता है तो वो मोस्ट टू मोस्ट कुछ पांच बेसिक चीज़ होगा जिसको कि वो देख सकेगा। ठीक है दोस्तों, अदरवाइज़ वो कुछ नहीं देख पाएगा। तो देखिए दोस्तों ये तो इन्फॉर्मेशन हो गया। अभी देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है लॉक योर प्रोफाइल, यहाँ पे दोस्तों हम लोग क्लिक कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अभी जैसे ही लॉक करेंगे यहाँ पे देखिए दोस्तों दिखा रहा है you locked your profile, only your friend can see the photos and post on your timeline. यहाँ पे बोल दिया दोस्तों कि आपका आपका प्रोफाइल का फ़ोटोज़ और जो टाइमलाइन है वो सिर्फ आपका दोस्त ही देख सकता है। तो दोस्तों चलिए इसको ओके मार देते हैं। अभी देखिए दोस्तों जैसे ही ओके ओके मारे हैं हम तो यहाँ पे लिखा रहा है योर प्रोफाइल इज़ लॉक्ड. ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से प्रोफाइल अब लॉक कर दिए हैं। अब कि कोई भी अगर अगला बंदा आता है और वो चेक करेगा मेरा प्रोफाइल तो वो नहीं चेक कर पाएगा, उसे यहीं पे क्लिक, यही जैसे ही वो मेरा प्रोफाइल पे क्लिक करेगा उसको ये ऑप्शन दिखा देगा कि यू कि the user profile is locked या फिर user has locked his profile. अभी दोस्तों हम लोग यहाँ पे लॉग आउट हो जाते हैं। चलिए लॉग आउट हो जाते हैं दोस्तों। इस तरह से यहाँ थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे, नीचे चले जाएंगे, यहाँ लॉग आउट ऑप्शन है, ये देखिए दोस्तों लॉग आउट हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, प्रोफाइल को अब फिर से अनलॉक करना है। तो चलिए अनलॉक का प्रोसेस देखते हैं। फिर से हम लोग facebook में लॉगिन करेंगे। लॉगिन कर लिए दोस्तों, ये देखिए अपना फीड वाला पेज खुल गया है। अब क्या करेंगे दोस्तों, फिर से हम लोग ये थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में हम लोग अपना प्रोफाइल में जाएंगे दोस्तों। देखिए सी योर प्रोफाइल का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में दोस्तों अभी तो हम लोग का प्रोफाइल लॉक दिखा रहा है, योर प्रोफाइल इज लॉक्ड. अभी हम लोग को अनलॉक करना है। फिर से हम लोग दोस्तों ये थ्री डॉट पे जाएंगे।
थ्री डॉट में जाने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ ऑप्शन जो आ रहा है, यहाँ पे एक ऑप्शन दिखा रहा है अनलॉक प्रोफाइल। अभी अनलॉक प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे हम लोग। उसके बाद में देखिए, देखिए दोस्तों क्या दिखा रहा है कि your profile is locked, profile अभी फ़िलहाल लॉक्ड है। और your photos and post are more private because you locked your profile. यहाँ पे बोल रहा है कि आपका पोस्ट और फोटोज़ जो है अभी मोर प्राइवेट, ज़्यादा प्राइवेट है क्योंकि आप प्रोफाइल अपना लॉक करके रखे हो। अभी देखिए दोस्तों view as invite friend unlock, तो हमको अभी क्या करना है, व्यू देखना नहीं है, इनवाइट फ्रेंड को नहीं करना है, अनलॉक करना है, ठीक है। अभी बोलता है दोस्तों यहाँ पे how you are more protected, ये दोस्तों मैं अभी आपको बता चुका हूँ पहले। तो देखिए दोस्तों अभी हम लोगों का काम क्या है कि अनलॉक करना है। तो हम लोग किस तरह से अनलॉक करेंगे, ये अनलॉक पे क्लिक कर देंगे। देखिए दोस्तों जैसे ही अनलॉक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिखा रहा है कि unlock your profile. When you unlock your profile your setting will return to the way they were when you locked your profile on July 21 2020। अभी बोल रहा है दोस्तों अगर हम आज ही के दिन हम लोग अभी क्या कर रहे थे, लॉक कर रहे थे, और आज ही के दिन अभी हम लोग अनलॉक कर रहे थे। यहाँ बोल रहा है कि आज ही के दिन जब हम जब लॉक कर रहे थे उससे पहले जिस तरह से मेरा प्रोफाइल था वही प्रोफाइल अभी फिर से जब हम अनलॉक कर देंगे तब भी उसी तरह से दिखाई देगा। तो चलिए दोस्तों ठीक है, any changes you made after you lock your profile will stay the same, same रहेगा, चेंजेस कुछ भी करेंगे तो सेम रहेगा, यानी वो लॉक नहीं होगा। तो अनलॉक योर प्रोफाइल देखिए दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन दिखा रहा है, इस पर क्लिक कर देंगे। अभी देखिए दोस्तों यहाँ पे दिखा रहा है ऑप्शन आ गया कि your you unlocked your profile, अपना प्रोफाइल को हमने अनलॉक कर लिया है। More people may see the photos and post on your timeline, अब ज़्यादा से ज़्यादा आदमी लोग आपका पोस्ट और फोटोज़ को आपका टाइमलाइन से देख सकता है। हम लोग क्या करेंगे, अब ओके मार देंगे। अभी देखिए दोस्तों यहाँ जो अब पहले ऑप्शन दिखा रहा था कि यू लॉक्ड योर प्रोफाइल, ये यहाँ से हट गया है। तो दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक था। अभी दोस्तों आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अलविदा, गुड बाय।